नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको basant panchami ki kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में माँ सरस्वती की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। हर साल माघ महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को basant panchami का त्योहार मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन माँ सरस्वती प्रकट हुई थी, इसलिए ये दिन माता सरस्वती को समर्पित है। basant panchami पर माता सरस्वती का विशेष पूजन किया जाता है। विद्यार्थी और संगीत प्रेमी इस दिन ज्ञान की देवी माता सरस्वती के पूजन के अलावा अपनी किताबों और वाद्य यंत्रों का पूजन भी करते हैं। भगवान ब्रह्मा ने जीवों और मनुष्यों की रचना की थी। ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि की रचना पूरी कर ली तब उनका मन हुआ कि देखें सृष्टि की रचना कैसी हुई है। तब एक बार ब्रह्मा जी भ्रमण पर निकले तो उन्हें सारा ब्रह्मांड मूक नजर आया। चारों ओर अजीब सी खामोशी थी। यह देखकर उन्हें सृष्टि की रचना में कुछ कमी सी महसूस हुई। तब ब्रह्मा जी भ्रमण करते हुए एक जगह ठहरे और भगवान विष्णु की आज्ञा लेकर अपने कमंडल से थोड़ा सा जल लेकर छिड़का तो एक महान ज्योतिपुंज उपस्थित हुए, जिससे एक देवी प्रकट हुई। बीड़ा लिए यह देवी थी माँ सरस्वती। चेहरे पर अद्भुत तेज लिए माँ सरस्वती ने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया। इस प्रकार वह ब्रह्मा जी की पुत्री कहलाई। उनके प्राकट्य के उत्सव के तौर पर basant panchami का उत्सव मनाया जाने लगा। माँ सरस्वती के प्रकट होने पर ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि इस सृष्टि में सभी जीव मूक हैं, ये केवल चल रहे हैं, इनमें आपसी संवाद करने का सामर्थ्य नहीं है। इस पर देवी सरस्वती ने उनसे पूछा, प्रभु मेरे लिए क्या आज्ञा है? ब्रह्मा जी ने कहा, देवी आपको अपनी वीणा के सुरों से इस संसार को ध्वनि प्रदान करनी है ताकि ये सभी आपस में संवाद कर सकें, एक दूसरे के दुख तकलीफ को समझ सकें, स्नेह दे सकें। उनकी आज्ञा का पालन करके जैसे ही देवी ने बीड़ा का मधुर नाद किया, संसार के समस्त जीव जंतुओं को वाणी प्राप्त हुई। जलधारा में कोलाहल व्याप्त हुआ, पवन चलने से सरसराहट होने लगी। तब ब्रह्मा जी ने उस देवी को वाणी की देवी सरस्वती कहा। सरस्वती को बागीश्वरी, भगवती, शारदा, वीणावादिनी और वाग्य देवी सहित अनेक नामों से पूजा जाता है। समस्त संसार को ध्वनि प्रदान करने वाली माँ सरस्वती की पूजा देवता और असुर दोनों ही करते हैं। इस दिन लोग अपने अपने घरों में माता की प्रतिमा स्थापित करते हैं। कई स्कूल, कॉलेजों, समितियों और संस्थाओं में भी सरस्वती पूजन का आयोजन होता है। इस दिन देवी सरस्वती की पूजा करने के पीछे एक पौराणिक कथा और भी है।
कहते हैं कि सर्वप्रथम भगवान श्री कृष्ण और ब्रह्मा जी ने देवी सरस्वती की पूजा की थी। देवी सरस्वती ने जब भगवान श्री कृष्ण को देखा तो वो उनके रूप को देखकर मोहित हो गई और पति के रूप में पाने के लिए इच्छा करने लगी। इस बात का भगवान श्री कृष्ण को पता लगने पर उन्होंने देवी सरस्वती से कहा कि वे तो राधा के प्रति समर्पित हैं, परंतु सरस्वती को प्रसन्न करने के लिए भगवान श्री कृष्ण देवी सरस्वती को वरदान देते हैं कि प्रत्येक विद्या की इच्छा रखने वाले को माघ महीने की शुक्ल पंचमी को तुम्हारा पूजन करेंगे। यह वरदान देने के बाद सर्वप्रथम ही भगवान श्री कृष्ण ने देवी की पूजा की। सरस्वती माता की पूजा विधि। सर्वप्रथम पूजा की चौकी पर पीला कपड़ा बिछाकर माँ सरस्वती की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद देवी जी का आचमन करके स्नान कराएं। सफेद या पीले फूल और माला चढ़ाएं। इसके बाद माँ को सिंदूर अर्पित करें और श्रृंगार की अन्य वस्तुएं भी भेंट करें। माँ के चरणों में गुलाल लगाएं और उन्हें श्वेत वस्त्र पहनाएं। बसंत पंचमी का महत्व। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा की जाती है। माँ सरस्वती ज्ञान की देवी मानी जाती हैं। गुरु शिष्य परंपरा के तहत माता पिता इसी दिन अपने बच्चों को गुरुकुल में गुरु को सौंपते हैं, यानी बच्चों की औपचारिक शिक्षा के लिए यह दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन कोई नया काम शुरू करना, बच्चों का मुंडन संस्कार, अन्नप्राशन संस्कार, भूमि पूजन, गृह प्रवेश या अन्य कोई शुभ काम करना बड़ा ही अच्छा माना जाता है। विद्या व कला की देवी सरस्वती इस दिन मेहरबान होती हैं, इसलिए उनकी पूजा की जाती है। कला जगत से जुड़े लोग भी इस दिन को अपने लिए बहुत खास मानते हैं, चाहे वह कवि, लेखक, गायक, वादक, नाटककार हों या नृत्यकार, सब इस दिन का प्रारंभ अपने वाद्य यंत्रों और उपकरणों की पूजा और माँ सरस्वती की वंदना से करते हैं। जय हो माँ सरस्वती की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।